हेलो बच्चों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे channel easy way to study में। बच्चों, आज हम आपके लिए लेके आए हैं Class 6 to 8 की Worksheet No. 78। बच्चों, जैसे कि आप सभी जानते हैं, सबसे पहले यहाँ पर हमें अपना नाम लिखना होता है और नेक्स्ट फील्ड में हमें अपने क्लास टीचर का नेम लिखना होता है। चलिए देखते हैं अपनी Worksheet. उससे पहले बच्चों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएँ, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आती है आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। और बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो उन्हें लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। चलिए देखते हैं आपकी Worksheet. आज की हमारी Worksheet शुरू होने से पहले बच्चों, हमें दिया गया है, प्रिय छात्र, इस सप्ताह भी हम प्रतिदिन की तरह दो मिनट माइंडफुल करेंगे। यह काम सुबह सुबह करेंगे तो ज़्यादा अच्छा महसूस करेंगे। बच्चों, जैसे कि आप जानते हैं, माइंडफुलनेस करने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम अपनी आंखें बंद करके बैठ जाते हैं और अपने आसपास होने वाली गतिविधियों को, उनसे होने वाली आवाज़ को सुनने की कोशिश करते हैं। बच्चों, आप भी यही करेंगे। दो मिनट के लिए यहाँ पर वीडियो को पॉज कर देंगे और अपनी आंखें बंद करके ध्यान लगाएंगे आसपास के क्या चल रहा है आपके आसपास। चलिए आगे चलते हैं। सप्ताह की गतिविधि, उपयोगी वस्तुएं। बच्चों, यहाँ पे हम अपने घर में उपयोग की जाने वाली वस्तुओं के बारे में जानेंगे। हमें यहाँ पे अलग-अलग प्रश्न दिए गए हैं, जिसमें हमें पूछा गया है कि हमारे घर में क्या-क्या चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, जिनमें से हमारे घर में रोज़ कौन सी चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, सप्ताह में एक, एक बार कौन सी चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, या फिर इसके साथ ही बच्चों हमसे पूछा गया हम एक महीने में एक बार इस्तेमाल होने वाली चीज़ें, एक साल में एक बार होने वाली चीज़ें और ऐसी चीज़ें जिनका प्रयोग ही नहीं होता। बच्चों, इन सभी प्रश्नों के उत्तर चलिए देखते हैं। बच्चों, हमारा पहला प्रश्न है, घर में उपलब्ध सभी चीज़ों की एक सूची बनाएं। यहाँ पे हमें क्या करना है, हमारे घर में जो भी चीज़ें उपलब्ध हैं उनमें से किसी चीज़ों की हम सूची बना सकते हैं। तो उदाहरण के लिए मैंने लिखा है बच्चों, सबसे पहले कॉपी, किताबें और पेंसिल बॉक्स, क्योंकि जब हम काम करने बैठे हमारे सबसे पास में तो यही चीज़ें हैं, तो हम सबसे पहले इन्हीं चीज़ों के नाम लिखते हैं। उसके बाद सोफ़ा, मेज़, कुर्सी, अलमारी, टीवी, फ्रिज, मोबाइल, गैस चूल्हा, बर्तन, खाने का सामान, कपड़े, चद्दर, तकिए और रजाई आदि। यहाँ पर बच्चों मैंने कुछ चीज़ें लिखी हैं, आप चाहें तो अपने घर में देखकर और बाकी चीज़ें भी इसमें लिख सकते हैं। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न कहता है बच्चों, एक और सूची तैयार करें जिसमें ऐसी वस्तुओं का नाम लिखिए जो रोज प्रयोग में लाई जाती हैं। तो बच्चों, ऊपर जो हमने सामान लिखा था, ज़्यादातर चीज़ें उनमें से रोज प्रयोग में लाई जाती हैं। तो मैंने अपने उत्तर में लिखा है, रोज प्रयोग में लाई जाने वाली वस्तुएं हैं कॉपी, किताबें, पेंसिल बॉक्स, सोफे, मेज, कुर्सी, अलमारी, टीवी, फ्रिज, मोबाइल, गैस चूल्हा, बर्तन, खाने का सामान, कपड़े, चद्दर, तकिए आदि।
आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, ऐसी वस्तुओं की सूची बनाएं जिनको सप्ताह में एक बार प्रयोग किया जाता है। तो बच्चों, इसके लिए मैंने लिखा है, सप्ताह में एक बार प्रयोग में लाई जाने वाली वस्तुएं हैं पंखे और जाले साफ करने के लिए लंबे वाली झाड़ू। बच्चों, सप्ताह के आखिरी दिन हमारे घर में हर पंखों को और जालों को साफ किया जाता है। उसके लिए एक लंबी सी झाड़ू रखी हुई है हमारे घर में, वह इस्तेमाल की जाती है। इसीलिए मैंने इसके उत्तर में लंबी झाड़ू लिख दिया है। अगर आपके घर में कोई ऐसी चीज़ है जो सप्ताह में सिर्फ एक ही बार इस्तेमाल होती है तो इसमें आप वह भी लिख सकते हैं। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न कहता है, एक ऐसी सूची तैयार करें जिनको एक महीने में एक बार प्रयोग किया जाता है। तो बच्चों, इसमें हम लिखा है, महीने में एक बार प्रयोग में लाई जाने वाली वस्तुएं हैं महीने में खर्चे का हिसाब लगाने और अगले महीने के लिए खर्चे का अनुमान लगाने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला रजिस्टर। बच्चों, हमारे घर में एक रजिस्टर बनाया हुआ है जिसमें महीने के आखिर में सारे हिसाब किया जाता है कि कितना खर्चा हुआ है और उसी के आधार पर अगले महीने के लिए अनुमान लगाया जाता है। अगला प्रश्न है, ऐसी वस्तुओं की सूची बनाइए जिनका प्रयोग लगभग एक साल में एक बार होता है। बच्चों, इसके लिए मैंने लिखा है, साल में एक बार प्रयोग होने वाली वस्तुएं हैं दिवाली की सजावट, पटाखे, होली के रंग, क्रिसमस ट्री, जन्मदिन की टोपी आदि। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है, ऐसी वस्तुओं की सूची बनाएं जिनका प्रयोग नहीं होता है। तो बच्चों, हमारे घरों में ऐसी बहुत ही कम चीज़ें होती हैं जिनका इस्तेमाल नहीं होता है। मैंने इसका उत्तर लिखा है, मैंने इसका उत्तर लिखा है, हमारे घर में पुराने अखबार, पुरानी प्लास्टिक की बोतल आदि ऐसी चीज़ें हैं जिनका प्रयोग नहीं होता। आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, यदि हम प्रयोग में ना होने वाली वस्तुओं को ना खरीदें तो इसका क्या प्रभाव होगा स्वयं पर, समाज पर, पर्यावरण पर। तो चलिए देखते हैं इसका उत्तर। यहाँ बच्चों इसका उत्तर लिखा है मैंने, यदि हम प्रयोग न होने वाली वस्तुओं को ना खरीदें तो वह किसी और के इस्तेमाल में आ सकती है। हुआ हमारा बच्चों समाज में क्या असर पड़ेगा, उनकी खपत कम होगी। यह बच्चों पर्यावरण पर क्या असर पड़ेगा उसका बताया गया है। और जब किसी चीज़ की खपत कम होती है तो उसके दाम भी कम बढ़ते हैं, यानी कि जब कोई चीज़ इस्तेमाल नहीं होती उसके दाम भी बढ़ने बंद हो जाते हैं और वह आसानी से दूसरों को मिल सकती है जिसको उसकी ज़रूरत हो। बच्चों, यह हमारी Worksheet का आखिरी प्रश्न था। इसी के साथ हमारी Worksheet यहाँ पर समाप्त होती है। आशा करते हैं आपको अच्छे समझ में आई होगी।
बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो उसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। हम आपके क्वेश्चन को जल्द से जल्द आंसर करने की कोशिश करेंगे। और बच्चों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी ही नई नई वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.